नमस्कार दोस्तों, आप सभी बढ़िया होंगे। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो सिक्स Counselling का जो लिस्ट आया है, हम लोग उसमें एनालाइज करने वाले हैं कि कौन से डिपार्टमेंट में कितने सीटें खाली चल रही है और क्या एक्सपेक्टेड कर सकते हैं कि क्या Open Counselling होने का कितने चांसेस हो रहे हैं और कितने सीट हो सकती है। और सीटें हम लोग हम लोग भी बातें करेंगे कि अलग अलग कैटेगरी का अलग अलग सीटें रहती है। तो अभी भी अगर हम देखें तो हर एक डिपार्टमेंट में बहुत सारी सीटें खाली है। वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आपको बता दें कि ऑलरेडी मैंने वीडियो पे 430 वीडियोस डाल दिया है। ये 433 वीडियोस होने वाला है। ये सारे के सारे जो वीडियोस है ना, सारा Central University of Haryana के ऊपर में। तो अगर आपने पूरा वीडियोस नहीं देखा, एक्सप्लोर नहीं किए हो, तब तक आप Central University of Haryana के बारे में आप नहीं जान पाओगे। तो इसलिए जाइए, पहले पूरा वीडियोस देखिए और Central University of Haryana के बारे में आप जानकारी लीजिए। मैं इतना वीडियो सिर्फ Central University of Haryana के बारे में क्यों अपलोड करता हूँ, क्यों आपका हेल्प करता हूँ, क्योंकि Central University of Haryana ना एक डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ है मेरे लिए। मैं अपने अकॉर्डिंग बात करूँ, चाहे वो डी यू हो चाहे जे एन यू, उससे मेरे लिए अलग है। क्यों, क्या आंसर है, ये जब तक आप वीडियो नहीं देखोगे तब तक आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। आज हम लोग बात करने वाले हैं Cut Off के बारे में, कितना Cut Off गया। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी नए हैं चैनल पे जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे नोटिफिकेशन आपको तुरंत वीडियो अपलोड होने के एक सेकंड बाद आपको पता चल जाएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट का दिया हुआ, जहाँ पे हम पहले देखते हैं बायोटेक्नोलॉजी के कि पिछले जो Cut Off था और इस Cut Off में लगभग टोटल कितने सीटें डिक्रीज हुई है। <coughs> इसमें अगर हम बात करें, अगर हम फिफ्थ Counselling का भी जब हम एनालाइज कर रहे हैं तो, तो उस टाइम पे जो सीट थी ना, बहुत ज़्यादा सीटें खाली थी। अगर हम इसमें भी बात करें, जहाँ पे अभी भी सीटें लगभग टोटल 22 सीटें खाली थी, वहाँ पे जो 22 लोगों को अलॉटमेंट दिया गया है। अगर आप देखोगे display of the category wise allotment list of the offer the admission, तो अंडर रिजर्व का हम बात करें जहाँ पे टोटल 7 सीटें होगी। वहीं अगर हम ओबीसी के बात अगर देखें तो ये इतने सीटें खाली होगी, एससी के सीटें अलग है और एसटी के सीटें इतने खाली चल रही है। यहाँ लिखा हुआ the merit list is provisional subject to the fulfilment of the eligibility and the verification of the document. A student need to the log in the portal, इस पे करना है आपको, एंड टू the payment आपको करना है एक तारीख से पहले, मतलब कल से पहले। A student need not to the come physically to the university, आपको पहुँचने की ज़रूरत नहीं है। जब भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो आपको बता दिया जाएगा। यहाँ पे ये भी बात कर रहे हैं कि जो भी नॉन ओबीसी क्रीमी लेयर के जो कैंडिडेट्स हैं ओबीसी के, वो एक तरह से सेंट्रल लिस्ट का उनको चाहिए, ये नहीं कि आप जा कर के स्टेट गवर्नमेंट का दे रहे हैं। और जो बोल रहे हैं कि 6 मंथ से ज़्यादा ओल्ड नहीं होना चाहिए as per the government rule at the times of the document verification. वहीं अगर हम बात करें कैंडिडेट्स के जो हैं एस सी एस टी के लिए, उनका भी जो प्रोसीड्योर है सेम है, उनका भी सर्टिफिकेट चाहिए। अगर कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप इस पर डायरेक्ट ईमेल कर सकते हैं, जिससे आपका प्रॉब्लम जो भी है सॉल्व किया जा सकता है। वहीं अगर हम बात करें होटल मैनेजमेंट का और master of the tourism and the hotel management, या फिर master of the hotel management and the catering technology, travelling and management का ले लेते हैं, जहाँ पे देखते हैं कि टोटल कितने सीटें पिछले बार थी और इस बार हम लोग कितने थे, और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि क्या Open Counselling में कितने सीटें रह सकती हैं।
अगर हम इसमें देखें तो अंडर रिजर्व में जो सीटें हैं अभी भी आठ खाली चल रही है और इसमें छः सीटें खाली जा रही है, इसमें पाँच सीटें जा रही है, इसमें दो सीटें जा रही है और इसमें भी दो सीटें जा रही है। आ, मुझे लगता है ऐसा कि more than thirty more than ten ऐसे भी सीट होंगे जो Open Counselling के लिए हो सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि चांसेस हो सकते हैं कि 7th और 8th Counselling भी हो, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली क्लासेस स्टार्ट होने वाले हैं तो मुझे लगता है Open Counselling होना चाहिए, जिससे बच्चे का क्लासेस का जो समय है ज़्यादा ज़्यादा नहीं बीते और जो क्लासेस जो छूटेगी बच्चे बच्चे का उसको मैनेज किया जा सकता है। तो मैं एडमिनिस्ट्रेशन का भी आ, मैं उनसे रिक्वेस्ट भी करूँगा कि आप Open Counselling करवाएं, जिससे बच्चे का जो समय है और बचेंगे और बच्चे ज़्यादा फोकस कर सकते हैं पढ़ाई पे। वहीं बात करें हिंदी डिपार्टमेंट का, हिंदी डिपार्टमेंट की अगर हम बात करें जहाँ पे पिछले बार से इस बार का क्या सीन है, इस बार भी सात सीटें खाली है, इसमें भी सीटें खाली जा रही है। ओबीसी की सीटें तो खाली है, वैकेंट वैकेंट, एससी की सीटें खाली जा रही है, एसटी की सीटें खाली जा रही है, ईडब्ल्यूएस की सीटें खाली जा रही है। मतलब आपसे रिक्वेस्ट ये है कि कोई ऐसा बच्चा जो Open Counselling में एडमिशन लेना चाहता है, आपका यहाँ पे एडमिशन कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि सीटें जो है पूरे के पूरे खाली जा रहे हैं। ओबीसी के तीन, एसटी के तीन जा रहे हैं ऐसे खाली। आप देखो एससी के जो ट्वेंटी सीट है उनका उनका एडमिशन हो रहा है बच्चे का, एसटी का देखो खाली जा रहा है। मतलब अगर आपको लेना है तो हिंदी डिपार्टमेंट में आप एडमिशन ले सकते हो। पीजी जो है यहाँ पे PG diploma in the western psychology department में हम लोग इस पर भी बात कर देंगे कि कितने सीटें अभी भी इसमें खाली चल रही हैं। इसमें अगर देखें कि जहाँ पे दो दो सीटें खाली जा रही है, हो सकता है ये Open Counselling तक पहुँचने से पहले सीटें सारी फिल हो सकती है। वहीं अगर हम लोग बात करें साइकोलॉजी डिपार्टमेंट का, जहाँ पे पिछले बार से इस बार में ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं आए हैं, थोड़ा सा चेंजेज आए हैं। अगर हम देखें जनरल से कैटेगरी का, जहाँ पे टोटल दस सीटें अभी भी खाली चल रही है। वहीं अगर ओबीसी की सी, सीटें अगर देखें जहाँ पे सेवन Counselling सात सीटें खाली जा रही है। इसकी जो कट ऑफ है थोड़ा हाई चल रहा है आउट ऑफ थ्री हंड्रेड। अगर हम इसमें भी देखें टू थर्टी फोर हाईएस्ट गया हुआ है, टू थर्टी वन लोवेस्ट गया है। वहीं एससी कैटेगरी का देखें one sixty four highest, one sixty three lowest. वहीं एसटी कैटेगरी का थर्टी एट ट्वेंटी वन चल रहा है और ईडब्ल्यूएस का फिफ्टी सीटें खाली चल रही है। तो सीटें जो है बहुत ज़्यादा खाली रह रही है। तो बच्चे अब हम मैं भी हमेशा आपको रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप आइए Open Counselling में और अपना सीट एटलीस्ट कंफर्म करिए। एमएससी में अगर हम देखें जहाँ पे फिजिक्स का देखें जहाँ पे टोटल सात सीटें अभी भी खाली चल रही है, जनरल की, ओबीसी की और एससी की पाँच और एसटी के तीन और ईडब्ल्यूएस के दो। मतलब सीटें काफ़ी चल रही है। मुझे लगता है मोर देन टेन सीटें जो Open Counselling में रह सकते हैं उसके लिए, और उसके लिए प्रॉपरली नहीं रह सकते, लेकिन जितने सीटें खाली होती है तो हो सकता है। देखो अभी 7th Counselling 8th Counselling भी हो सकता है। मैं बार बार आपको कह रहा हूँ कि जरूरी नहीं कि Open Counselling ही वहाँ पे हो। इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट का बात करें तो पिछले बार भी सीटें बहुत ज़्यादा खाली रह गई थी और उसका जो कट ऑफ था वो पिछला बार भी लो गया हुआ था, और इस बार हम लोग देखने वाले हैं कि कितने कट ऑफ गया हुआ है। इस बार भी और कम गया हुआ है। तो देखो आप हंड्रेड वन से लेकर के नाइन्टी फोर जा चुका है। अगर आपका पचास भी होगा ना तो आप Open Counselling मुझे लगता है हो जाएगा।
वहीं अगर हम बात करें ओबीसी का, जहाँ पे टोटल सेवेंटी से सेवन लास्ट गया है और एससी में बात करें जहाँ पे फिफ्टी नाइन टोटल लास्ट गया हुआ है। ऐसे सीटें बहुत खाली जा रही हैं, तो मुझे लगता है मोर देन फिफ्टीन सीटें जो है Open Counselling में भी बच करके रहेंगे, जिससे बच्चे जो है यहाँ पे आकर के अपना एडमिशन ले सकते हैं, जिनका यहाँ आप चाहते थे कि हम Central University of Haryana में पढ़ाई करें। वहीं अगर हम पॉलिटिकल साइंस का बात करें, जहाँ पे हाईएस्ट 153 गया है और लोवेस्ट जो गया है 152 गया हुआ है। इसमें बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो हमारे Contact में हैं और जिनका एडमिशन हो भी रहा है, उनको हम मैं से कंग्रेचुलेट करूँगा। और जो बच्चे हैं जो हेल्प डेस्क जो ग्रुप बनाए हैं उसके द्वारा जो लाभ ले रहे हैं, तो मैं उसे कहूँगा कि आप यूनिवर्सिटी जब जा रहे हो तो एक दो फ़ोटोज़ क्लिक करके आप ज़रूर ग्रुप में शेयर कीजिए, जिससे बच्चे जो हैं वहाँ पे देख सकते हैं कि Central University of Haryana एक कैसा यूनिवर्सिटी है, वहाँ का इन्वायरमेंट कैसा है। साथ में ओबीसी की सीटें अगर हम बात करें, जहाँ पे दो सीटें हैं और एसटी की सीटें दो। आप लोग सोच रहे हो कि आ, हो सकता है कि आप ओबीसी की कैटेगरी को आपका जो सीट है वो ख़त्म हो गया, मतलब जो दो सीटें हैं ये भी मतलब एडमिशन ले चुके हैं। तो ओबीसी के लिए सीटें क्या कर सकते हैं, ओबीसी वाले बच्चे जो है वो आ सकते हैं। जब जनरल में चार पाँच सीटें खाली रहेगी तब भी आप आ सकते हो, क्योंकि देखो यहाँ पे अगर सेकंड देखें 153 मार्क्स जो है ओबीसी का है, जो बच्चे का एडमिशन हुआ है, मतलब जो ओबीसी का बच्चा है वो जनरल में ले सकते हैं, लेकिन जनरल का बच्चा ओबीसी में नहीं ले सकता एडमिशन। तो ये आपको प्रेफरेंस मिलता है ओबीसी वाले बच्चे को। और भी हम मत बात करें कि ओबीसी में हो सकता है और भी सीटें कैंसिल किया जा जा सकता है जब आ, कोई एडमिशन कहीं और ले लेगा तो। तो मेरा रिक्वेस्ट है आप आइए, और मुझे लगता है कम से कम पाँच छः सीटें तो प्लस पाँच छः तो कम बता दिया, उससे ज़्यादा भी सीटें खाली रहेगी। ऐसे करके हम एलएलएम का अगर हम देखें, जहाँ पे पिछले बार के अकॉर्डिंग एलएलएम जो बहुत सारे बच्चे हैं बोल रहे थे कि भैया मुझे एडमिशन चाहिए Open Counselling में, तो अगर हम इसका एनालाइज करें जहाँ पे दो ही सीटें है और मुझे लगता है इस बार भी दोनों फिल हो गया होगा। एक उनकी में से एक जो बच्चे हैं मेरे से Contact भी किए थे। वहीं अगर ओबीसी की सीटें बात करें जहाँ पे एक सीटें हैं, आप सोच रहे हो कि सर आपका क्वेश्चन ये होगा कि एलएलएम में मात्र दो सीटें सपोज that की Open Counselling के लिए रहती है, तो क्या हो सकता है। मेरा कहना है कि आप आओ। क्यों आने के लिए मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि चार पांच बच्चे ऐसे भी होते हैं जो लास्ट लास्ट में एडमिशन कैंसिल करते हैं, तो जो वेटिंग में अगर आपका नाम रहेगा तो आपका एडमिशन हो सकता है। तो कुछ कुछ आइडियाज़ है जो आपको कोई और नहीं बताएगा, जहां आपको यहाँ से नॉलेज मिलेगा। अगर आप वीडियो स्किप करके देख रहे होंगे तो मुझे लगता है आपको नॉलेज कुछ नहीं मिल रहा होगा, जीरो नॉलेज मिल रहा होगा, जिसके कारण आपके पास दिमाग में एक नहीं हज़ार क्वेश्चन होंगे। वहीं अगर हम एलएलबी का बात करें जहाँ पे 146 लोवेस्ट गया हुआ है और 122 एससी में, एसटी में 36 और इसमें गया हुआ है 162। अगर हम बात करें तो लगभग मोर देन 15 से प्लस जो सीटें हैं वो मुझे लगता है Open Counselling तक बच जाएगी। तो जो भी बच्चे चाह रहे हैं एडमिशन लेने का तो आप आइए यहाँ पे एडमिशन लीजिए। मैंने आपका बहुत सारे डीपली एनालाइज करके मैंने बताया कि कितने सीटें जो है Open Counselling के लिए रह सकता है, और बाकी जो ग्रुप में ज्वाइन नहीं किए हैं यूजी के लिए पीजी के लिए जाइए ग्रुप में ज्वाइन होइए और अपना क्वेरीज वहाँ पे रखिए, जहाँ पे हमारे जो एक्सपर्ट हैं उनके द्वारा उत्तर दिया जाएगा। बाकी जो भी नए हैं चैनल पे जल्द से जल्द सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपने ख्याल रखें।